Good morning students. सो आज का हमारा टॉपिक है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। कल हमने जस्ट इन टाइम वाला किया था, आज हम उससे नेक्स्ट टॉपिक करेंगे EOQ। EOQ के प्रैक्टिकल्स भी आएंगे पेपर में। सो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके अगर थ्योरेटिकल पार्ट आज हम करते हैं, ठीक है। अब इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल क्या है? It is the one of the oldest and most commonly known inventory control technique. ये क्या है कि इन्वेंट्री को कैसे कंट्रोल करना है, ठीक है। और ये बहुत पुरानी और कॉमनली नोन, सभी को पता होगा ये टेक्निक के बारे में, ठीक है। जो मतलब कि इंडस्ट्रीज़ वगैरह हैं उनमें ये कॉमनली यूज़ होती है टेक्निक्स, ठीक है। इन्वेंट्री कंट्रोल टेक्निक है। और इसकी जो है रिसर्च जो है इसकी कब की गई थी? 1915 में। और पब्लिकेशन किसने की थी? फोर्ड डब्ल्यू हैरिस। आपको ये नाम पता होना चाहिए, फोर्ड डब्ल्यू हैरिस ने किया था, इसकी पब्लिकेशन की थी रिसर्च की। EOQ is still use by large number of organisation today. मैंने बताया ना कि मतलब कि काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि EOQ को यूज़ करती हैं। This technique is relatively easy to use but it does not make number of assumptions. इसमें क्या है, ये जो टेक्निक है हम इजीली यूज़ कर सकते हैं बट इसमें एजम्पशंस इतनी नहीं है, ठीक है। Some of the assumptions are given. अब आपको एजम्पशन जो है वो EOQ की देखनी पड़ेगी। फर्स्ट एजम्पशन इसकी क्या है? Demand is known and constant. जैसे कि मैंने कल भी थोड़े बहुत EOQ के बारे में बताया था, इसमें क्या होती है, डिमांड हमें पता होती है कि कितनी डिमांड होगी गुड्स की, और ये स्टेबल रहती है डिमांड इस केस में, EOQ के केस में। नेक्स्ट क्या है, the lead time, that is time between the placement of order and the receipt of order is known and constant. Lead time का मतलब क्या है कि जब हमने ऑर्डर प्लेस किया, ठीक है, और जब हमें जो हमने ऑर्डर किया वो हमने रिसीव किया, उसमें जो डिफरेंस होगा उसे हम बोलेंगे लीड टाइम, ठीक है। जो लीड टाइम है वो भी कांस्टेंट होता है, हमें पता होता है कि जब हम ऑर्डर करेंगे विद इन वन वीक या टू थ्री डेज जो है सामान हमारे पास रिसीव हो जाएगा, तो उसे हम क्या बोलेंगे, जो टू थ्री डेज जो है बीच में पड़े हैं वो लीड टाइम है, और ये भी क्या होंगे, कांस्टेंट, ठीक है। याद रखना लीड टाइम क्या होता है। The receipt of inventory is instant instantaneous. In other words, inventory from an order arrives in one batch at one point in time. मतलब जो हम इन्वेंट्री है ऑर्डर करते हैं वो बैच बना के करते हैं, जैसे इतनी क्वांटिटी की इन्वेंट्री इस बैच में करेंगे और इतनी क्वांटिटी की इन्वेंट्री इतने बैच में आएगी, ठीक है। एक टाइम पे जो बैच में आती है लॉट्स, जैसे मैंने बताया था ग्रुप में इन्वेंट्री मिलती है, रिसीव होती है या ऑर्डर हम करते हैं, कंपनी ऑर्डर करती है।
नेक्स्ट क्या है, quantity discounts are not to be availed. यहाँ पे क्या होता है कि जितनी क्वांटिटी खरीदोगे, बल्क में खरीदोगे तो डिस्काउंट मिलेगा ये वो, बट इस केस में जो है डिस्काउंट वगैरह क्वांटिटी पे नहीं मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है the only variable cost are the cost of placing an order. यहाँ पे क्या है कि वेरिएबल कॉस्ट ही सिर्फ हम देख, अ, होती है यहाँ पे, जो कि होती है ऑर्डर को प्लेस करने की। Ordering cost and the cost of holding storing inventory over time. इसमें तीन वेरिएबल कॉस्ट में यहाँ पे तीन तरह की कॉस्ट आएंगी। एक होगी कि ऑर्डरिंग कॉस्ट हमारी कितनी है, सीओ, एक होगी हमारी कैरिंग कॉस्ट कितनी है, ठीक है। ये दो तरह की कॉस्ट आएंगी यहाँ पे, होल्डिंग और यानी कि हम कह सकते हैं कैरिंग कॉस्ट या ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या है, ये दो तरह की यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट होंगी EOQ में। बाकी हम इसका कल या परसों जो अब इसका फॉर्मूलाज वगैरह ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो ये आपको ज़्यादा अच्छे से पॉइंट क्लियर हो जाएगा तब, ठीक है। नेक्स्ट है if orders are placed at right time, just wait, if orders are placed at right time stock outs and shortages can be completely avoided. इसका मतलब क्या है कि जब हमें ज-, मतलब कि अगर हमने जो है सामान अपने राइट टाइम पे मंगवा लिया तो ऑब्वियसली शॉर्टेजेस तो होंगी नहीं है, स्टॉक आउट तो होगा ही नहीं, तो उस केस में क्या है हमारी प्रोडक्शन भी इम्पैक्ट नहीं आएगा या इफेक्ट नहीं करेगी प्रोडक्शन भी। तो उन्होंने बोला शॉर्टेजेस जो है हमने कम्प्लीटली अवॉइड करना है। अगर ऑर्डर को राइट टाइम पे मंगवा लेते हैं इन्वेंट्री के ऑर्डर को, तो उस केस में क्या होगा, तो शॉर्टेज जो है हम इसी तरीके से जो है अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। सो इसी के साथ EOQ के जो है ख़त्म होता है हमारा topic assumption as well as EOQ होता क्या है। एक बार आप इसे रीड करके देख लेना, अगर कोई डाउट होगा देन आप मेरे से क्लियर कर लेना। So thank you class.